आज मैं जा रही हूँ, देखिए रीठा Amla shikakai मैंने फुला कर रखी थी रात में, उसका पाउडर बनाकर। और ये देखिए मैंने भिगो के रखी थी, ये देखिए फूल गया है। तो इसे मैं पीसने के लिए जा रही हूँ जार में। तो ये फ्रेंड, ये बहुत फ़ायदेमंद है, आपके बालों को लंबा कर देगा और घना भी कर देगा, जो बाल झड़ रहे हैं वो भी बंद कर देगा। और शैम्पू तो केमिकल मिला रहता है शैम्पू में ये लगाइए कि बहुत अच्छा आपको रिज़ल्ट मिलेगा। तो ये मैं भिगो के रखी हूँ रात में, देखिए ये फूल गया है, तो इसे मैं पीस कर अभी दिखा रही हूँ आपको। इसको मैं जार में डालकर और इसको मैं पीसूँगी, पीस कर मैं दिखा रही हूँ। देखिए फ्रेंड, इस तरीके से शैम्पू की तरह हो गया है। देखिए झाग कितना है, इससे आपका बाल बाल क्लियर साफ़ हो जाएगा और आपका बाल का ग्रोथ भी अच्छा होता है इससे। देखिए कोई केमिकल नहीं है इसमें और कोई मिलावट नहीं है। तो इसी से आप इस तरीके से आप बराबर मात्रा में Amla reetha shikakai तीनों को इस तरीके से फुला दीजिए और इस तरीके से मिक्सी से निकालिए। देखिए इस तरीके से आपको शैम्पू की तरह हो जाएगा और इससे बाल भी साफ़ हो जाता है। और थोड़ा सा बाल में आप पहले अपना पूरे बाल में थोड़ा लगा लीजिए और उसके बाद दो घंटे के बाद आपको इसको बाल को इसी शैम्पू से बाल धो लीजिए। देखिएगा आपका बाल झड़ना टूटना और जितना भी बाल का ख़राब होना सब ख़त्म हो जाएगा। तो आपके बाल में लंबे लंबा होना स्टार्ट हो जाएगा और मोटा होना भी स्टार्ट हो जाएगा। फ्रेंड, ये बहुत अच्छा चीज़ है, तो इसको लगा कर देखिए लगातार, तो आपका बाल जो झड़ रहा है वो भी ख़त्म हो जाएगा और बहुत फ़ायदेमंद है। और प्याज का रस भी आप लगा सकते हैं एक घंटा पहले, जैसे बाल धोना है, अब इससे reetha shikakai Amla से बाल धोना है तो अब उससे पहले एक दो घंटे पहले आप ना प्याज का रस लगाकर छोड़ दीजिए और उसके बाद आप इससे बाल धो लीजिए। देखिएगा आपका तेज़ी से बाल लंबा होना स्टार्ट हो जाएगा। और जिसके बाल झड़ रहे हैं, कमेंट करते हैं कि हमारे बाल झड़ रहे हैं तो क्या करें, तो आप यही चीज़ का इस्तेमाल करिए फ्रेंड। और प्याज का रस लगाइए, प्याज का रस निकाल कर और उसमें नारियल तेल थोड़ा डालकर और नींबू डालकर वो बाल में लगाकर छोड़ दीजिए, दो घंटे के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद आप बाल धो लीजिए। इसी इसी शैम्पू से आप बाल धोइएगा, जिस तरीके से मैं बनाई हूँ, रात में फुलाई हूँ Amla reetha shikakai रात में फुलाकर और रख दी हूँ। अभी मिक्सी में पीस कर आपको दिखाई हूँ। देखिए इस तरीके से देखिए कैसे शैम्पू के तरह हो गया है। तो इसी तरीके से आप बनाकर आप बाल धोइए। देखिए आपका बाल का जितना भी बाल झड़ रहे हैं, ख़राब बेजान हो गए हैं, देखिएगा आपका बाल सही हो जाएगा। एक महीने के अंदर आपका बाल सही हो जाएगा। लगातार आप ये चीज़ का इस्तेमाल करिएगा तो आपका बाल सही हो जाएगा। तो आपको ये चीज़ पसंद आया तो इसमें कमेंट में आप बताइएगा और करके दिखाइएगा। देखिए बाल आपका सही हो जाएगा तो कमेंट करिएगा मुझे। Bye bye friend.